नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके जिहां बड़ी से बड़ी पथरी भी होगी तीन दिन में बाहर बस खाली पेट पी लें कुछ घरेलू जूस जो हम आपको बता रहे हैं आपके लिए बेहद ही कारगर और फायदेमंद जूस है यह किद्नी में स्टोन की समस्या आजकल आम हो चली है इसकी बड़ी वजह खान पान की गलत आदते होती हैं जब नमक एवं अन्य खनीज जो हमारे मुत्र में होते हैं वे एक दूसरे के संपर्क में आते हैं या किसी कारण से पेशाव गाढ़ा हो जाता है तो किद्नी के अंदर छोटे छोटे पत्थर जैसी कठोर वस्तुएं बन जाती हैं जिन्हें गुर्दे की पत्थरी के रूप में जाना जाता है गुर्दे की पत्थरी अलग-अलग आकार की हो सकती है कुछ एक पत्थरी रेत के दानों की तरह बहुत ही छोटे आकार की होते हैं तो कुछ बहुत ही बड़े आमतोर पर छोटे मोटे पथरी मुत्र के जरिये शरीर से बाहर निकल जाते हैं लेकिन जो पथरी आकार में बड़ी होती है वे बाहर नहीं निकल पाते हैं एवं मुत्र के बाहर निकलने में बहु दिक्कत होती है और कई बार पेशाब रुक जाता है पथरी होने की कोई उम्रे नहीं होती है यह किसी भी उम्रे में हो सकती है यहाँ पर हम आपको पथरी के कुछ एक आसान घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं जिसके बदोलत आप उससे छुटकारा पा सकते हैं जिहां न रामबान की तरह कारे करता है करेले में मैगनेश्यम और फासफोरस नमक तत्व होते हैं जो पथरी को बनने से रोकते हैं 15 दाने बड़ी इलाची के एक चमच खरबूजे के बीज की गिरी और दो चमच मिश्री एक कप पानी में मिलाकर सुबह शाम दो बार पीने से पथरी निकल जाती है अंगूर में अलब्यूमीन और सोडियम क्लोराइड बहुत ही कम मातरा में होता है इसलिए किड्नी में स्टोन के उपचार के लिए अंगूर को बहुत ही उत्तम माना जाता है चुकि इनमें पोटेशियम नामक और पानी भरपूर मातरा में होते हैं इसलिए अंगूर प्राकृतिक मूत्र वर्धक के रूप में भी उत्कृष्ट रूप में कारे करता है पका हुआ जामून पथरी से निजात दिलाने में बहुत महतोपून भूमी का निभाता है पथरी होने पर पका हुआ जामून खाना चाहिए किड्नी से श्टोन को निकालने में बथुए का साग भी बहुत ही कारगर होता है इसके लिए आप आधा किलो बथुए के साग को उबाल कर चान ले अब इस पानी में जरासी काली मिर्च, जीरा और हलका सा सिंधा नमक मिला कर दिन में चार बार पीने से शिखर ही फायदा होता है आवला पथरी में बहुत ही फायदा करता है आवले का चोन मूली के साथ खाने से मुत्राशय की पथरी निकल जाती है प्याज में गुर्दे की पथरी के इलाज के लिए और श्रधिय गुन पाये जाते हैं इसके प्रियोग से हम किड्नी में श्टोन से निजात पा सकते हैं लगभग 70 ग्राम प्याज को पीस कर और उसका रस निकाल कर पिए सुबह शाम खाली पेट प्याज के रस का नियमित सेवन करने से पथरी छोटे छोटे तुकडे होकर निकल जाती है सुबह शाम खाली पेट प्याज के रस का नियमित सेवन करने से पथरी छोटे छोटे तुकडे होकर निकल जाती है जीरे और चीनी को बराबर मातरा में पीस कर एक एक चमच ठंडे पानी से रोज तीन बार लेने से लाव होता है और पथरी निकल जाती है सहजन की सबजी खाने से गुरदे के पथरी तूटकर बाहर निकल जाती है आम के पत्ते छाओं में सुखा कर बहुत बारिक पीस ले और 8 ग्राम रोज पानी के साथ लीजे आप फायदा होगा पथरी की समस्या से निपटने के लिए केला जरूर खाना चाहिए क्योंकि इसमें विटामिन B6 होता है विटामिन B6 अकजेलेट क्रिश्टल को बनने से रोखता है और तोड़ता भी है विटामिन B6, विटामिन B के अन्य विटामिन के साथ सेवन करना किड़नी में श्टोन के इलाज में काफ़ी मददगार माना जाता है मिश्री, सौफ, सुखा धनिया को लेकर के 50-50 ग्राम के मातरा में लेकर देढ़े लिटर पानी में रात को भिंगो कर रख दीजिए आप और अगली शाम को इनको पानी से चान कर पीस लीजिए और फिर पानी में मिला कर इसका घोल बना लीजिए इस घोल को पीजिए ऐसा नि ज्यादा मातरा में पीजिए शुद्ध तूलसी का रस लेने से भी पथरी को यूरीन के रास्ते निकलने में मदद मिलते हैं कम से कम एक महिना तूलसी के पत्तों के रस के साथ शहद लेने से बहुत लाब मिलता है तूलसी के कुछ एक ताजे पत्तों को भी रोजाना चबा जीरे को मिश्री की चासनी अथवा शहद के साथ लेने पर पत्री घूल कर पेशाब के रास्ते निकल जाती है। पत्थर पर जरा सा पानी मिला करके घीस लें। बेल को पत्थर पर जरा सा पानी मिला करके घीस लें। इसमें एक साबूत काली मिर्च डाल कर सुबह काली मिर्च खाएं। दूसरे दिन काली मिर्च दो कर दें। और तीसरे दिन तीन ऐसे साथ काली मिर्च तक पहुंचे। आ आपका जिहां तो अगर आप इन उपायों में से किसी कोफी सही ढंक से अपना करके कारे करते हैं तो आप देखेंगे कि आप पथरी से निजात पा गए हैं ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहुत ही मह निवाद नमस्कार दोस्तों